Hello everyone, art of option trading की एक और वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक्चुअली हमने हमारे हमारे जो चैनल का नाम है मा, मार्केट पाठशाला से आर्ट ऑफ ऑप्शन ट्रेडिंग में चेंज किया हुआ है। तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। ऑप्शन से रिलेटेड बात करने वाले हैं और स्पेशली bank nifty के अंदर ऑपरेटर कहाँ पर ऑप्शन बाइंग करते हैं। देखो option buying भी किया जाता है, ऑप्शन सेलिंग ही हमेशा नहीं होती है। और स्पेशली हमारे हमारे यहाँ पे इंडिया के अंदर रिटेलर्स option buying की तरफ ही ध्यान देते हैं। तो रिटेलर्स जो होते हैं वो हमेशा ट्रैप किए जाते हैं। तो ऐसा कौन सा जोन है जहाँ पर ऑप्शन बाय किया जाए स्पेशली इन bank nifty, उस जोन के बारे में डिस्कस करेंगे। आपको intraday के अंदर एक दो बार वो मौका ज़रूर देगा, तो पूरा वीडियो देखिएगा। आपको bank nifty के अंदर एक रुपये के stop loss के साथ में दो सौ लेके तीन रुपये चार रुपये भी मिल सकते हैं। रुपये का मतलब ये होता है कि अगर सौ रुपये का stop loss लगाया है आपने तो आपको दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये भी मिल सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत मज़ेदार वीडियो और बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लिए होने वाला है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो bank nifty का नेकेड चार्ट है, मैं कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करता हूँ। strategy भी सिंपल ही है। strategy को पहले मैं आपको बता देता हूँ, फिर हम bank nifty के चार्ट पर चलेंगे। First of all we need to identify the trend. क्या ट्रेंड चल रहा है उसको हमको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। bank nifty के अंदर ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। सिंपल है, इस टाइप से जाना चाहिए। देखो वन वे जाएगा तो कोई मतलब नहीं है। जैसे कोई भी स्टॉक आप देखेंगे, कभी कभी ऐसा होता है स्टॉक के अंदर कि वो वन साइड रैली कर देता है, इस टाइप से चला जाता है, तो उसमें कभी भी एंट्री नहीं करनी है। कोई भी स्टॉक या फिर कोई भी इंडेक्स इस टाइप से चल रहा है ना, जो थोड़ा ऊपर जाता है फिर थोड़ा करेक्शन करता है, फिर ऊपर जाता है, करेक्शन करता है, फिर ऊपर जाता है, उसके अंदर ही हमको एंट्री करना है। और स्पेशली bank nifty ऐसे ही परफॉर्म करता है। वन वे रैली कभी भी bank nifty नहीं करता है कि मॉर्निंग में स्टार्ट हुआ और वन थाउजेंड पॉइंट की रैली कर दी, वो बीच में एक बार करेक्शन आपको देगा ही देगा। अगर उसको वन थाउजेंड पॉइंट भी ऊपर जाना है तो एक बार वो आपको लेने का मौका देगा, पर मौका आपको कहाँ पर लेना है उसके रिगार्डिंग डिस्कस करेंगे कि अगर bank nifty 300 पॉइंट की रैली भी करता है दिन भर के अंदर तो कौन सा ऐसा जोन है जहाँ पर हमको ऑप्शन बाय करना चाहिए, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो strategy सिंपल है। सबसे पहले मॉर्निंग में उठते ही ट्रेड नहीं बनाना है, जो मैक्सिमम लोग गलती करते हैं। मान लेते हैं कि bank nifty का ये ओपनिंग पॉइंट है और bank nifty एक अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है। ये मान के अभी हम लोग चल रहे हैं कि वो अप ट्रेंड में चल रहा है, ऊपर की साइड चल रहा है, राइट। अप ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करेंगे हम डेली टाइम फ्रेम पे? तो ऑब्वियस सी बात है अभी हम लोग अप ट्रेंड के अंदर हैं, बट लास्ट हम चार पाँच दिन का, छः दिन का, एक वीक का हम लोग ट्रेंड देखेंगे कि वो अप ट्रेंड में है या फिर डाउन ट्रेंड में। इतना आपको बस करना पड़ेगा कि लास्ट वीक से bank nifty ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है, इतना आपको ध्यान रखना है। तो स्पेशली अभी आप ध्यान देंगे तो bank nifty नीचे की साइड आ रहा है, तो हम लोग एक ऊपर की साइड से जोन आइडेंटिफाई करेंगे कि मान लेते हैं कि bank nifty ऊपर से यहाँ से गिरना स्टार्ट होता है और उसको गिरने दीजिए, जल्दबाजी में हड़बड़ाहट में हमको उसमें एंट्री नहीं करनी है, गिरने दीजिए। और गिरने के बाद में कहीं ना कहीं एक वो लो लगाएगा। मान लेते हैं कि उसने यहाँ पर एक लो मार दिया, bank nifty ने इस जोन में आके एक लो लगाया। इस लो को और इस हाई को जहाँ से उसने ओपनिंग किया हुआ है और जहाँ पे उसने एक लो लगाया है, वो लो कभी भी लगा सकता है। मॉर्निंग में आप देखेंगे तो सवा नौ बजे से लेके वो ग्यारह बजे तक भी लगा सकता है, दस बजे तक भी लगा सकता है, वो कभी ना कभी एक लो लगाएगा।
उस लो के बाद वो धीरे धीरे करके ऊपर चलना स्टार्ट करेगा। अब आपको इतना ध्यान रखना है कि जो मॉर्निंग में उसने लो लगाया है वो कितने टाइम में लगाया है और वो ऊपर की साइड चढ़ रहा है वो कितने टाइम में चढ़ रहा है, इतना सा बस आपको ध्यान रखना है। मान लेता हूँ मैं कि उसने मॉर्निंग में सवा नौ बजे से लेके सवा दस बजे तक, मतलब एक घंटे के अंदर 200 पॉइंट का लो लगा दिया, 200 पॉइंट्स, 200 पॉइंट का उसने फॉल कर दिया, उसके अंदर आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाए, कोई इशू की बात नहीं है। अब हमको क्या करना है, इस जो फॉल हुआ है इसका 50% का जोन निकालना है, बस इतना ही करना है। 50% इन द सेंस जो हमने एक जो जो प्राइस का एक्शन हुआ है ऊपर से लेके नीचे तक का, ये मान लेते हैं हमारा 200 पॉइंट का हमारा हमारा लेवल है, राइट। तो इसका हमको 50% निकालना है, मतलब 100 पॉइंट। मतलब जैसे ही bank nifty ऊपर 100 पॉइंट तक आएगा हमको इस पॉइंट तक आने का वेट करना है बस, क्योंकि वो आएगा ज़रूर, दिन में एक ना एक बार ऐसा मौका देगा, जितना उसने फॉल किया है वापस से उसी जोन में वो आने की कोशिश करेगा, राइट। अब यहाँ पर आने के बाद में इतना बस ध्यान देना है कि जितनी तेज़ी से वो गिरा है उतनी तेज़ी से ऊपर चढ़ रहा है कि स्लो एंड स्टेडी ऊपर आ रहा है। तो हमको ऑप्शन बाय कहाँ पर करना है, वो, वो बाइंग वाला जो जोन जो हमारा है ऑप्शन का, वो ये वाला जोन है। यहाँ पर आने के बाद में जब वो करेक्शन का पार्ट कंप्लीट कर देगा, ये एक इसका इम्पल्स रहेगा, फिर ये इसका एक करेक्शन का पार्ट रहेगा। यहाँ पर आने के बाद में हमको पुट की प्लानिंग करनी है, यहाँ पर पुट बाय करना है, बट इतना ध्यान रखना है कि ये एक घंटे में गिरा है तो इसको ऊपर आने में समय लगना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि एक घंटे में नीचे आए पाँच मिनट में ऊपर आ गया, यहाँ पर हमने, हमने शॉर्ट कर दिया, ऐसे नहीं करना है। जितना समय नीचे गिरने में लगा है उससे डबल या फिर उस, उसी के बराबर समय उसको 50% ऊपर आने में लगना चाहिए। मैं आपको लाइव चार्ट में भी दिखाऊंगा, डोंट वरी अबाउट इट. और ऊपर आने के बाद में डायरेक्टली शॉर्ट नहीं करना, यहाँ पर कुछ ना कुछ करेगा bank nifty, दो चार पाँच मिनट रुकेगा, फिर यहाँ से नीचे चलना स्टार्ट करेगा। जैसे ही वो नीचे चलना स्टार्ट करेगा, यहाँ पर हमको पुट की एंट्री लेनी, इसके जस्ट ऊपर का हमको स्टॉप मारना है, इसके जस्ट ऊपर का स्टॉप मारना है, और जहाँ से इसने जो लो लगाया है इस लो तक फिर से आने की कोशिश करेगा। ये मैक्सिमम टाइम होता ही होता है। तो आपको one is to two, one is to three का आराम से इसके अंदर रेशियो मिल जाएगा, विनिंग रेशियो मिल सकता है। मैं आपको फिर से समझा देता हूँ करना क्या है। bank nifty का अभी जो ट्रेंड चल रहा है वो डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो आपको ध्यान क्या रखना है, डाउन ट्रेंड के अंदर ऊपर जो उसका लेवल है, क्योंकि ओबियस है ऊपर से गिर रहा है bank nifty, राइट। तो मॉर्निंग में यहाँ से ओपन होकर एक बार गिरेगा, उसको गिरने दीजिए, गिरने के बाद में वो एक लो लगाएगा, मान लेते हैं उसने ये वाला लो लगा दिया, ये जो पूरा फॉल हुआ है ऊपर से लेके नीचे तक, ये पूरा फॉल आप मान लीजिए 200 पॉइंट्स का है। कितने पॉइंट का है? 200 पॉइंट्स। ये 200 पॉइंट का फॉल है। आपको वेट इतना करना है कि उसको स्लो एंड स्टेडी ऊपर आने देना है। इस, इस वाले पॉइंट पे आपको घबराना नहीं है कि यहाँ पर आने के में मार्केट मतलब bank nifty यहाँ से रिवर्स हो जाएगा, रिवर्स नहीं होगा। यहाँ पे 50% वाले जोन में जाके एक बार रिजेक्शन जरूर फेस करेगा। मतलब 200 पॉइंट गिरा है तो 100 पॉइंट तक आने तक का आपको वेट करना है, ऑलमोस्ट 100, मतलब डॉट हंड्रेड नहीं होता है, 98, 95 या फिर 105, इस टाइप का वो रेंज आपको आइडेंटिफाई करनी हो। यहाँ पर आने के बाद में आपको पुट की प्लानिंग करनी है। ये बाइंग साइड, ये आपको मैं सेलिंग साइड का सिनेरियो बता रहा हूँ पुट बाय करने का। और अगर bank nifty buying साइड का सिनेरियो मतलब अप ट्रेंड में चल रहा है तो वो लो, हम लोग एक लो को आइडेंटिफाई करेंगे। यहाँ से bank nifty ऊपर की साइड चलना स्टार्ट करेगा, सेम सिनेरियो उसके अंदर रहेगा, ऊपर जाएगा, ऊपर यहाँ पर एक हाई मारेगा, हाई मारने के बाद में वो एक बार नीचे गिरना स्टार्ट करेगा, स्लो एंड स्टडी। वही सिनेरियो 200 पॉइंट का इसने एक राइज किया, 200 पॉइंट का राइज करने के बाद में वो 100 पॉइंट गिरेगा एक बार, गिरने का मौका आपको देना पड़ेगा उसको। गिरने के बाद में यहाँ पर जैसे ही bank nifty ऊपर जाना स्टार्ट करेगा, यहाँ पर हमको कॉल बाय करना है और इसके जस्ट नीचे का स्टॉप लगाना है। मैं आपको लाइव चार्ट पे चल के दिखाता हूँ, उससे आपको पूरी चीज़ समझ में आएगी। टाइम फ्रेम आपको लगाना है तीन मिनट या पाँच मिनट, जो आपके लिए कंफर्टेबल हो, थ्री मिनट से फाइव मिनट। मैं आप लोगों के लिए थ्री मिनट का लगाता हूँ, जो थोड़ा आपके लिए शायद बेटर रहेगा। थ्री मिनट का टाइम फ्रेम लगाता हूँ bank nifty के अंदर। और स्पेशली अभी आप ट्रेंड देखेंगे तो कौन सा ट्रेंड चल रहा है अभी हमारा थ्री मिनट के टाइम फ्रेम में, क्लियर कट दिख रहा है, हम लोग एक डाउन ट्रेंड के अंदर है, पूरा क्लियर कट ऊपर से हम लोग नीचे की साइड में गिरते हुए आ रहे हैं। देखेंगे आप तो यहीं से गिरते हुए आ रहे हैं, राइट। सो हम लोगों को क्या करना है, मॉर्निंग की कैंडल देखनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या देखना है आपको, यहाँ यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग, राइट, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ये तो वो दिन था जिस दिन मार्केट ने ऊपर शूटअप किया, फिर वहाँ से नीचे आ गया मार्केट, तो इसको भूल जाइए। ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को चलते हैं। तो इस दिन भी आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे डाउन ट्रेंड, क्योंकि ये पहला दिन था जब मार्केट ऊपर से गिरना स्टार्ट हुआ। तो पहले दिन में आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे मार्केट यहाँ से गिर ही जाएगा। उसके बाद मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे साइडवेज एक्टिविटी करना स्टार्ट किया, राइट। यहाँ पे साइडवेज हो गया मार्केट, देखेंगे आप तो पूरा साइडवेज हो गया, तो इसको भी इग्नोर। अब हम करना, यहाँ से इसका प्रॉपर डाउन ट्रेंड होना स्टार्ट हुआ है, देखेंगे आप ध्यान से, तो यहाँ से प्रॉपरली bank nifty ने डाउन ट्रेंड का एक जो अपना सिनेरियो वो बनाना स्टार्ट किया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे इस दिन की कैंडल को, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, ये कैंडल आप देखिए, इस कैंडल ने एक यहाँ से इस हाई से एक लो लगाया। कहाँ पर लो लगाया, ये वाला देखिए, मॉर्निंग की कैंडल है सवा नौ बजे वाली, आई थिंक यस, ओ नहीं नहीं, दूसरा दिन था ये वाला, ये वाला दिन देखते हैं हम लोग। यहाँ पर ये सवा नौ बजे वाली कैंडल हमारी यहाँ पर है, ये वाली, राइट। इसके बाद में इसने कहाँ पर लो लगाया पहले हमको वो देखना है। <clears throat> अब यहाँ पर आप देखोगे तो bank nifty ने वन साइड गिरना स्टार्ट किया, कोई भी लो लगाया ही नहीं, यहाँ से गिरता ही चला गया, राइट। और इसने स्टॉप कहाँ मारा, ग्यारह बजे जाके, मतलब सवा नौ बजे से लेके एक इसने यहाँ पर लो लगाया। इस हाई से एक लो हम मार्क करेंगे, ठीक है। कितने पॉइंट का फॉल किया है पहले हम वो देख लेंगे। तो ये अपना हाई है यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड और लो उसने लगाया है forty thousand, right. Nine hundred point का इसने फॉल कर दिया। एम आई राइट और रॉन्ग? यस, फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड से इसने फोर्टी थाउजेंड का इसने लो लगा दिया। कितने बजे लगाया है इसने? ये लगाया है इसने ग्यारह बजे के आसपास, मतलब नाइन हंड्रेड पॉइंट का इसने फॉल कर दिया। उसके बाद इसने क्या किया वो देखते हैं हम लोग, ठीक है। अब नाइन हंड्रेड पॉइंट तो हम लोग क्या करेंगे, इसका निकालेंगे हम लोग फोर फिफ्टी पॉइंट्स। तो कहाँ पर आ रहा है वो देख लेते हैं हम लोग। ये बॉटम, ये हमारा, ये अपना हाई है, इसका फोर फिफ्टी पॉइंट हम निकालते हैं। तो फोर फिफ्टी कहाँ पर आ रहा है, ऑलमोस्ट ये वाला जोन, राइट। अब आप यहाँ पे देखिए, मतलब जो इसने वन थाउजेंड पॉइंट का फॉल किया हुआ है, नाइन हंड्रेड पॉइंट का फॉल किया हुआ है, उसका फोर फिफ्टी का वाला जोन जो ये वाला आ रहा है। अब यहाँ देखिए मार्केट ने क्या किया, जितना उसने फॉल किया है उस वाले पॉइंट पे आके मार्केट ने एक बार यहाँ पर रिजेक्शन फेस करना स्टार्ट किया। वो कैसे किया आप देखिए ध्यान से, यहाँ देखिए आप स्लो एंड स्टडी ऊपर आया, यहाँ पर आने के बाद में साइडवेज हो गया। देखेंगे आप यहाँ पर तीन चार कैंडल्स ने बनाई, वो कौन सी कैंडल्स ने बनाई है देखिए आप ध्यान से, ये देखिए एक ग्रीन फिर रेड फिर ग्रीन फिर रेड, ये सैंडविच टाइप का इसने यहाँ पर बनाया। और जैसे ही इसने इस लेवल को ब्रेक करना स्टार्ट किया, यहाँ पर हमको पुट बाय करना चाहिए था। और आप देखेंगे डे लो के आसपास ये यहाँ पर भी, यहाँ पे डे लो के ऊपर ही रह गया, बट इसके बाद डे लो के आसपास तक आया और उसने डे लो को भी क्रॉस किया उसके बाद। तो आप देख सकते हैं, right. This is how operators work. मतलब ऑपरेटर कभी भी गिरते हुए मार्केट में एंट्री नहीं करते, वो एक रिट्रेसमेंट का वेट करते हैं। मार्केट ने क्या किया, सिंपल किया, मार्केट ने एक फॉल किया, यहाँ से लेके यहाँ तक फॉल किया, उसने ये फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट किया, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट था। यहाँ पर इसने करेक्शन करना स्टार्ट किया, यहाँ पर आपको बाय करना चाहिए था, उसके बाद देखो उसने फिर फॉल करना स्टार्ट कर दिया। तो that was the zone जहाँ पर आपको पुट की प्लानिंग करनी चाहिए। स्टॉप लॉस क्या लगाते हैं, इसके ऊपर का पचास साठ पॉइंट का आप स्टॉप लॉस लगा सकते थे। ये हो गया हमारा पहला दिन। अब हम चलते हैं अगले दिन की तरफ। इसने कहाँ मौका हमको दिया होगा। अब आप देखिए ये वाला दिन, इस वाले दिन को आप ध्यान से देखेंगे तो मार्केट ने एक सडनली फॉल कर दिया। अब फॉल करने के बाद में क्या मैंने बताया वैसे इसने परफॉर्म किया कि स्लो एंड स्टडी ऊपर आया क्या? बिल्कुल नहीं आया। फॉल करने के बाद में ये वन साइड ऊपर आ गया, तो हमको ना तो बाय करना है ना सेल करना है, हमको वेट करना है प्राइस एक्शन के होने का। उसके बाद आप फिर देखिए मार्केट ने ऊपर जाने के बाद में फिर गिरना स्टार्ट किया। नाउ सी ऊपर गया मार्केट और यहाँ से फिर ये फॉल करना स्टार्ट, क्योंकि हमारा व्यू तो बेरिश ही है ना, क्योंकि हम लोग डाउन ट्रेंड के अंदर चल रहे हैं, तो हम लोग डाउन डाउन ट्रेंड की एंट्री ही आइडेंटिफाई करेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या देखेंगे आप, आप ध्यान से देखिएगा, इसने ये हाई मारा, हाई मारने के बाद में इसने एक लो लगाया होगा, कहीं ना कहीं इसने एक लो लगाया होगा, हंड्रेड परसेंट इसने लो लगाया होगा। ये यहाँ पर इसने कहीं ना कहीं एक लो लगाया है दो बजे के आसपास, हाई मारा, इसने एक लो लगाया, लो लगाने के बाद में फिर इसने एक हाई लगाया ये वाला, राइट। अब इस हाई को हम कैलकुलेट करते हैं कितने पॉइंट का इसका एक प्राइस बन रहा है। यहाँ से आप देखेंगे तो थर्टी नाइन सेवन फिफ्टी से इसने लो लगाया है ऑलमोस्ट नाइन हंड्रेड पॉइंट का। तो हम फिर से वही फोर सिक्सटी पॉइंट तक चलेंगे। तो आप देखिए ये वही जोन है 460 पॉइंट वाला जोन। यहाँ पर आप देखिए मार्केट ने क्या किया, आपको मौका दिया फिर से पुट बाय करने का। ध्यान से देखिए इस जोन में मार्केट ने आके एक बेरिश कैंडल बनाई। यहाँ पे देखेंगे आप तो ये ये आपका हो गया स्पिनिंग टॉप। यहाँ पे इसने रेड कैंडल बनाना स्टार्ट किया। आइदर आप यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हो या फिर डबल टॉप इसने बनाने फिर से यहाँ पर आया तो या फिर फिर से आपको इसने मौका दिया शॉर्ट करने का। इसके जस्ट ऊपर stop loss आप देखेंगे तो कितने पॉइंट का फॉल है, इसको इस फॉल को कम मत समझिएगा आप। या देखेंगे थर्टी नाइन टू फिफ्टी से लेके ये ऑलमोस्ट गिरा गिरा हुआ है, ढाई सौ पॉइंट का फॉल है ये वाला, तो फॉल कम नहीं होता है, right. This is how operators work in the market. और दिखाता हूँ मैं आपको, ये तो मैंने आपको दो ही दो ही सिनेरियो मैंने आपको दिखाया। आपको एक ही एंट्री मिलेगी दिन भर में, पर आपको परफेक्ट एंट्री मिलेगी। अगले दिन चलते हैं, ये हमारा हो गया next day first of November. First of November को मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम करना स्टार्ट किया, राइट। तो हम लोग तो डाउन ट्रेंड के अंदर है, हम लोग अपसाइड का मोमेंटम को कैप्चर करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं करेंगे। हम लोग डाउन ट्रेंड की एंट्री ही यहाँ पर आइडेंटिफाई करेंगे। वो कैसे करेंगे पहले हम देखते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर bank nifty ने ये मॉर्निंग में कैंडल बनाई, फिर एक लो लगाया, फिर इसने डबल टॉप बनाया ऊपर की साइड में, राइट। यहाँ पर इसने एक डबल टॉप बनाया। डबल टॉप बनाने के बाद में इसने क्या किया वो देखते हैं हम लोग। <clears throat> अब देखिए फिफ्टी परसेंट वाला काम हम लोग कर रहे हैं, सिंपल सी चीज़ है। लो हाई लगाने के बाद में इसने लो कहाँ पर मारा, ये इसने लो लगाया यहाँ पर 344 पॉइंट का इसने लो लगाया। <clears throat> इसका आधा कर लेते हैं, कितना होगा हमारा 170 अराउंड। ये हो गया हमारा 170 का जोन। अब आप देखिए यहाँ पर bank nifty ने क्या किया, 170 वाले जोन से जाकर रिजेक्शन फेस करना स्टार्ट किया। ध्यान से देखिएगा तो इसने यहाँ से कितना फॉल किया, 39,300 से लेके इसने थर्टी नाइन, वन नाइन्टी और, और, और उसके नीचे भी आया ये आई थिंक 137 तक आया, मतलब ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट का फॉल कर दिया वन साइडेड। ऑप्शन का प्रीमियम आपको साठ सत्तर पॉइंट बढ़ जाएगा इसके अंदर ही, इसके जस्ट ऊपर का आपका stop loss रहता है इसके अंदर भी। तो यहाँ पर भी आपने इसका जो आपका व्यू है उसको सही साबित कर दिया। डाउन ट्रेंड के अंदर चल रही है, हमने ऊपर से देखा हुआ है। और दिखाता हूँ मैं आपको, नेक्स्ट डे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट डे हम चलते हैं सेकंड ऑफ हमारा नवंबर। सेकंड ऑफ नवंबर को क्या किया मार्केट ने, एक लो लगाया। वो लो कहाँ पर लगाया वो हम देखते हैं पहले, राइट। तो ये इसका हाई है, ये दिन का हाई है। हाई को मारने के बाद में उसने यहाँ पर एक लो लगाया। लो लगाने के बाद में फिर इसका एक अपन हाई पॉइंट हम लोग देख लेते हैं कि इसने कहाँ पर जाने के बाद में रिजेक्शन फेस करना स्टार्ट किया। तो that was the point, right. तब यह क्या करेंगे हम लोग, प्राइस प्राइस को हम लोग काउंट करेंगे यहाँ से टॉप से, इस टॉप से इस बॉटम को लगाएंगे 255 पॉइंट्स, इसका हाफ कर लेते हैं 125 के आसपास आएगा। दिस इज़ द 125 वाला रेंज, हाफ हो गया। यहीं से मार्केट ने आपको कितने पॉइंट्स दिए आप देख लीजिए, इसके बाद आप देख लीजिए कितने पॉइंट दिए मार्केट ने आपको।
आपके ऊपर का stop loss पचास पॉइंट का रहेगा बस, पचास पॉइंट के stop loss में दो सौ पॉइंट दे गया market, one is to four. यहाँ पर भी देकर गया है मार्केट आपको। और दिखाता हूँ मैं आपको, आपको मैं आपको ये सारा का सारा बैक टेस्टिंग करके दिखा रहा हूँ। हम चलते हैं थर्ड ऑफ नवंबर को, एक ही बार एंट्री मिलेगी पर परफेक्ट एंट्री मिलेगी, मज़ा आ जाएगा। थर्ड ऑफ नवंबर को bank nifty ने कहाँ पर हाई मारा, that was the high, right. इस हाई से हम लोग प्राइस को काउंट करते हैं, लो कहाँ पर मारा उसने, that was the low. इस हाई से इस लो को काउंट करेंगे तो कितने पॉइंट है, 176 पॉइंट, इसका आधा कर लेते हैं, कितना होगा हमारा, सेवन एटी पॉइंट्स के around. This is the eighty point range, right. अब देखिए आप यहाँ पर मार्केट ने वही साइडवेज होना स्टार्ट किया, कोई बात नहीं, साइडवेज हुआ, यहाँ पर एंट्री करके बैठेंगे, एक ही कैंडल सारा काम कर जाएगी आपका। आप देखिए इस कैंडल ने कितना बड़ा गेम किया, इन सबको निपटा के चली गई मार्केट। तो ये एक्सपायरी वाला दिन था। उसके बाद देखेंगे मार्केट का फॉल देखिए आप, वन इस टू दस, वन इस टू टेन से ज़्यादा का इसने आपको मौका दिया। This is how market performs. यहीं पर जाके जो हमारे ऑपरेटर्स होते हैं वहीं पर गेम करते हैं। अब मैं आपको ले, ले, Latest में लेके चलता हूँ, एक लास्ट एक दो दिन का बहुत सारा दिखा दिया मैंने आपको, एक दो दिन का भी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। अब हम देखते हैं यहाँ पर लास्ट डे का, मतलब सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर का देखते हैं पहले हम। मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ से हाई लगाया, हम बाय तो करेंगे नहीं, हम लोग डाउन ट्रेंड के अंदर चलते हैं। फिर इसने एक लो लगाया, लो लगाने के बाद में हमको क्या करना है, इसका हम लोगों को निकालना है फिफ्टी परसेंट, इस हाई से इस लो का फिफ्टी परसेंट, ये हाई, ये हमारा लो हो गया, कितना हो गया हमारा थ्री सेवेंटी पॉइंट, इसका हाफ कर लेते हैं, कितना होगा वन एटी पॉइंट अराउंड। ये देखिए आप वन वन सेवेंटी पॉइंट, दस दस पंद्रह पॉइंट का आपको एक बफर लेके चलना पड़ेगा। वहाँ से देखिए फॉल देखिए, उसके बाद आप यही आपको निकालना है, आपको बस एक ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है और ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने के बाद में सिंपल सी चीज़ करनी है, एक हाई निकालना है और हाई निकालने के बाद में एक लो आइडेंटिफाई करना है, उस हाई और लो के बीच का 50% वाला जोन निकालना है। इस 50% वाले जोन में आपको कहीं ना कहीं पुट बाय करनी है अगर डाउन ट्रेंड चल रहा है तो, और अगर अप ट्रेंड चल रहा है तो 50% वाले जोन में आपको कॉल बाय करनी है। इतना ही करना है, इतना दिन में एक या दो बार आपको मौका मिलेगा। अगर वो मौका आप भुना लेते हैं तो मेरा मानना है कि वन इस टू फोर का टारगेट भी मार्केट आपको दे के जाता ही जाता है। तो bank nifty के अंदर ऑप्शंस का सीक्रेट, बाइंग का सीक्रेट यही है कि आपका stop loss छोटा रहेगा, टारगेट्स आपके बड़े-बड़े निकल के इसके अंदर आएंगे। तो अगर आपको अभी भी चीज़ें समझ में नहीं आई है तो मुझे लगता है कि शायद आप, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आपको समझाने की, फिर भी आपको समझ में नहीं आ पाई है तो मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मैं प्रॉपर तरीके से और लर्निंग भी कराता हूँ। जितना हो सका मैंने फ्री में मैंने आपको देने की कोशिश की है, मेरा अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देने की मैंने कोशिश की है। बाकी अगर आप मुझे ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम का फ्री चैनल है, वहाँ पर आप मुझे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, मेरा व्हाट्सअप नंबर भी आपको दिया हुआ है, व्हाट्सएप पर मुझे कॉन्टैक्ट करके आप मेरा पूरा कोर्स लर्न कर सकते हैं। मैं ऑप्शन बायर हूँ, मैं ऑप्शन बाइंग का ही पूरा सीक्रेट आपको बताता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।